College Dropout Arabpatiyon Ki Prerak Kahaniyan, अध्याय दो, स्टीव जॉब्स। हिप्पी गतिविधियों में मगन स्टीव जॉब्स ने 19 वर्ष की आयु में रीड कॉलेज में बीच में ही पढ़ाई छोड़ दी थी। अटारी कॉरपोरेशन में नौकरी कर धन जुटाया था और भारत की आध्यात्मिक यात्रा पर निकल गया था। वापस लौटने के बाद स्टीव ने बेंजियक द्वारा प्रारूपित एप्पल वन को बाजार में उतारा था और व्यक्तिगत कंप्यूटर क्रांति का नेतृत्व कर सिलिकॉन वैली का महानायक बन गया था। एप्पल व पिक्सर का संस्थापक स्टीव जॉब्स प्रौद्योगिकी का महान नेतृत्व करता था, जिसने जनसाधारण के लिए मैकिंटोश व्यक्तिगत कंप्यूटर यानी पीसी का आविष्कार किया था। फिर उसने आईपॉड नामक ऐसे क्रांतिकारी संगीत वादन उपकरण यानी म्यूजिक प्लेयर की रचना की थी, जिसने विश्व संगीत उद्योग को हमेशा के लिए बदल दिया और आईपॉड ने आईफोन के विकास का मार्ग प्रशस्त किया था। जॉब्स ने आईफोन में चल दूरभाष व कंप्यूटर की विशेषताएं समाहित कर सूचना प्रौद्योगिकियों यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की संपूर्ण शक्तियों को जनसाधारण की मुखियों में रख दिया था। एप्पल में दोबारा वापस आने से पहले स्टीव जॉब्स ने पिक्सर एनिमेशन स्टूडियो के साथ कंप्यूटर जीव संचारण क्षेत्र में प्रवेश किया था और टॉय स्टोरी जैसे ऐसे उच्च गुणवत्ता के जीव संचारित कथा चित्रों की रचनाएं की थी। उद्योग की महारथी द वोल्ट डिज्नी कंपनी ने पिक्सर को 7.4 अरब डॉलर के मूल्यांकन पर अपने पाले में झटक लिया था। जॉब्स के जीवन का अंतिम नवाचार टेबलेट कंप्यूटर आईपैड था, जिसके माध्यम से उसने बहुत हद तक व्यक्तिगत कंप्यूटर की आवश्यकता को ही खत्म कर दिया था। वास्तव में जॉब्स आईपैड के रूप में एक ऐसे उपकरण की रचना करना चाहता था जो विश्व की सभी प्रकार की जानकारियों के साथ अपने छोटे से पर्दे पर मस्तिष्क का प्रसंस्करण शक्ति या प्रोसेसिंग पावर का विस्तार कर सके। रोचक तथ्य यह भी है कि प्रौद्योगिकी उद्योग में स्टीव जॉब्स ऐसा क्रांतिकारी नवाचारी था जो अपने ही उत्पादों की हत्या करने में भी कभी डरा नहीं था। इंटरनेट आधारित वाणिज्य यानी ई कॉमर्स की शुरुआत के साथ ही जॉब्स के आविष्कार जनसंचार माध्यमों यानी मास मीडिया के खुदरा बाजार में उथल-पुथल मचाने वाले साबित हुए थे।
और उन्हें एप्पल के वाणिज्यिक पारिस्थितिक तंत्र यानी कॉमर्स इकोसिस्टम आईट्यून स्टोर में समाहित होना पड़ा था। उपभोक्ता एप्पल उत्पादों के लिए गरजने लगे थे और कंपनी के वित्तीय परिणाम सार्वजनिक बाजारों में उसके नेतृत्व की ध्वज फहराने लगे थे और स्टीव जॉब्स के चमत्कारी नेतृत्व व निगरानी में एप्पल इतिहास की सबसे अधिक सफल कंपनियों में गिना जाने लगा था। जॉब्स ने अत्यंत आकर्षक बनावटों, तकनीकी जटिलताओं के बाद भी उनके उपयोग की सरलता से समूचे पृथ्वी ग्रह के उपयोगकर्ताओं के मन व मस्तिष्क को जीत लिया था। एप्पल के हर उत्पाद हास्य के प्यारे स्पर्श के साथ न केवल असाधारण थे बल्कि सुरुचिपूर्ण भी थे। नवाचार में एप्पल नेतृत्व को बनाए रखने के लिए जॉब्स एक तरफ आपूर्तिकर्ताओं को नए मानकों पर खरा उतरने के लिए लगातार धकेलता रहता था, तो दूसरी तरफ कंपनी के अंदर प्रतिभाशाली अभियंताओं की छोटी सी मंडली का नेतृत्व करते हुए उन्हें नए अनुप्रयोगों के विकास के लिए ललकारता भी रहा था। भारतीय आध्यात्मिकता के प्रभाव ने स्टीव जॉब्स को अपने पश्चिमी मित्र से अलग दूरदर्शी नेतृत्वकर्ता के रूप में विकसित किया था। यही कारण था कि वह वर्तमान की बजाय भविष्य की आवश्यकताओं व चुनौतियों पर अपना ध्यान केंद्रित कर पाने में सक्षम वह सफल सिद्ध हुआ था। आध्यात्मिक तीव्रता ने जॉब्स को थिंक डिफरेंट के लिए अर्थात बिल्कुल नई प्रकार की ऐसी चीजों की कल्पना करने वाला बना दिया था जो दूसरे लोग देख नहीं सके। यही कारण था कि जब जॉब्स किसी नए उत्पाद का शुभारंभ करता था तो केवल प्रौद्योगिकी समीक्षण सारी सीमाएं तोड़कर उसकी प्रशंसा करते थे और अगली सुबह उसे सबसे पहले प्राप्त करने के लिए एप्पल स्टोर्स के सामने रात में उपभोक्ताओं की लंबी लंबी कतारें सजने लगती थी। जी हाँ, स्टीव जॉब्स ने एप्पल को संप्रदाय या कल्ट ब्रांड के रूप में विकसित किया था। फोर्ब्स पत्रिका ने मई 2017 में 170 अरब डॉलर ब्रांड मूल्यांकन के साथ अपनी विश्व की सबसे मूल्यवान 100 ब्रांड सूची में एप्पल को लगातार सातवें वर्ष भी पहले स्थान पर बनाए रखा था। न केवल ब्रांड मूल्य में बल्कि 214.2 अरब डॉलर ब्रांड राजस्व के साथ एप्पल अपने निकटतम प्रतिद्वंदियों गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, फेसबुक और अन्य से बहुत आगे चल रहा था। वैसे तो स्मार्टफोन की विश्वव्यापी बिक्री के मामले में एप्पल का सैमसंग के साथ लगातार संघर्ष चलता रहा है, लेकिन सैमसंग ब्रांड मूल्य 38.2 अरब डॉलर व ब्रांड राजस्व 166.7 अरब डॉलर दोनों ही मामलों में एप्पल से बहुत पीछे था। रोचक तथ्य यह है कि ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए सैमसंग ने वर्ष 2016-17 में 3.7 अरब डॉलर खर्च किए थे, जबकि एप्पल ने केवल 1.8 अरब डॉलर्स। पिछले डेढ़ दशक में आईपॉड, आईट्यून, आईफोन व आईपैड से एप्पल ने चार उद्योगों में क्रांति लाने के बाद अप्रैल 2015 में कंप्यूटर क्षमता वाली घड़ियां एप्पल वॉच उतारी थी और 2016 में 1.16 करोड़ इकाइयां बेचकर स्मार्ट वॉच बाजार की 55% हिस्सेदारी पर कब्जा जमा लिया था। ध्यान रहे कि नेतृत्व का परिवर्तन किसी भी कंपनी के लिए बहुत चुनौतीपूर्ण होता है। यह तब और भी ज्यादा कठिन होता है जब किसी प्रतिष्ठित कंपनी के संस्थापक के स्थान पर कोई दूसरा आता है। याद करें कि जब नाइकी के फिल नाइट वह स्टारबक्स के हावर्ड शुल्ट्ज ने अपना पद छोड़ा तो दोनों कंपनियां लड़खड़ाने लगी थी। वर्ष 1985 में Steve Jobs को भी एप्पल से बाहर किया गया था और वर्ष 1990 के दशक में कंपनी कंपनी मौत के कगार पर पहुंच चुकी थी। लेकिन जब वर्ष 1996 में जॉब्स वापस आया तो एप्पल को फिर से अभूतपूर्व ऊंचाइयों की ओर ले गया था। अक्टूबर 2011 में जॉब्स की मृत्यु के बाद टिम कुक ने एप्पल की कमान संभाल ली थी। वैसे कई वर्ष पहले ही अपनी बीमारी के दौरान जॉब्स ने उसे अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। यदि पिछले कुछ वर्षों से कुक के नेतृत्व में भी एप्पल की सफलता की गाड़ी तेजी से घूम रही है तो स्पष्ट है कि एप्पल अपनी ब्रांड निष्ठा व आंतरिक रचनाधर्मिता के दम पर आगे की क्रांतिकारी उत्पाद प्रस्तुत करने में सफल रहेगी। और यह सब कंपनी के महान सनकी युवा सह संस्थापक Steve Jobs के नेतृत्व में संभव हुआ था, जो हिप्पी समुदाय का सदस्य था, जिसने आध्यात्मिक चेतना के लिए महाविद्यालय की पढ़ाई बीच में छोड़ दी थी और सिलिकॉन वैली के उत्थान के साथ साथ प्रौद्योगिकी जगत का सबसे अधिक चमकदार सितारा बन गया था। सिलिकॉन वैली का उत्थान सफलता के लिए सही समय व सही स्थान उपलब्ध होना सबसे आवश्यक माना जाता है। यह व्यक्ति विशेष की सूझबूझ भी हो सकती है, लेकिन बहुधा यह महज संयोग होता है कि कोई किस समय कहाँ उपस्थित रहता है। स्टीव जॉब्स वह स्टीव वोज़नियाक की सफलता में बहुत बड़ा योगदान उनके पलने बढ़ने के स्थान को भी माना जाता है। जब जॉब्स दंपति ने माउंटेन व्यू में और बेंजियक दंपति ने सनीवेल में निवास करना शुरू किया था तो हर कोने पर खुबानी व बेर के बगीचे थे। अमेरिकी सेना के भारी निवेश के कारण सांता क्लारा वैली के विभिन्न नगरों, उपनगरों Campbell, Cupertino, Gilroy, Los Altos, Altos Hills, Los Gatos, Milpitas, Monte Sereno, Morgan Hill, Mountain View, Palo Alto, San Jose, Santa Clara, Saratoga, Sunnyvale में प्रौद्योगिकी उछाल का वातावरण बनना शुरू हो चुका था। अब दिलखुश घाटी की पहचान तेजी से बदलने लगी थी और इस समूचे क्षेत्र को सिलिकॉन वैली के नाम से जाने जाना लगा था। अमेरिका के हरे भरे हजारों अन्य उपनगरों के मुकाबले सांता क्लारा वैली के ये क्षेत्र पूरी तरह से अलग थे। इन उपनगरों के अधिकांश निवासी किसी न किसी कंपनी में अभियंता यानी इंजीनियर थे। साधारण व्यक्ति भी यहाँ अभियंता बनने के प्रयास करता दिख रहा था। अमेरिका में ऐतिहासिक प्रौद्योगिकी क्रांति के इस मुख्य क्षेत्र में पलते बढ़ते स्टीव जॉब्स का संवेदनशील बाल मन हर छोटी छोटी या बड़ी बड़ी गतिविधियों को अपने अंदर समेट रहा था और उसके अंदर कुछ विशेष करने की आकांक्षा गहरी हो रही थी। माउंटेन व्यू से महज पांच किलोमीटर की दूरी पर सनीवेल में नागरिक सैन्य संयुक्त हवाई अड्डे मैको मोफेट मोफेट फेडरल एयरफील्ड के विशाल परिसर में ही राष्ट्रीय वैमानिकी व अंतरिक्ष प्रशासन का एम्स रिसर्च सेंटर भी था। पॉल जॉब्स अपने जिज्ञासु पुत्र को वहां घुमाने ले गया था और जब स्टीव ने पहली बार वहां प्रदर्शित मेन फ्रेम कंप्यूटर टर्मिनल को देखा तो वह उसी में खो सा गया था। नासा परिसर के ठीक बगल में लॉकहीड कॉरपोरेशन था, जहां स्टीव बेंजियक का पिता रॉकेट अभियंता था और उसने अपने घर को ही प्रयोगशाला में बदल रखा था।
इस प्रकार जैसे जैसे सांता क्लारा वैली या वैली ऑफ हार्ट्स डिलाइट से सिलिकॉन वैली की दिशा में अग्रसर हो रही थी, व्यक्तिगत कंप्यूटर के भावी क्रांतिकारी स्टीव जॉब्स व स्टीव वोज़नियाक भी बड़े हो रहे थे। जी हाँ, जनवरी 1971 में जब इंटेल कॉरपोरेशन ने चार बिट सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट या सीपीयू इंटेल 4004 का डिजाइन पूरा कर लिया था, जिसे माइक्रो प्रोसेसर या सूक्ष्म संसाधन का नाम दिया गया था, और दो माह बाद मार्च में उसे बाजार में उतारा गया था। इसके साथ ही सांता क्लारा वैली की पहचान बदलने लगी थी। तब लोकप्रिय साप्ताहिक व्यापार समाचार पत्र इलेक्ट्रॉनिक्स न्यूज में स्तंभकार डॉन सी होएफ्लेयर ने सिलिकॉन वैली यूएसए शीर्षक से आलेख श्रृंखला लिखना शुरू कर दिया था। शीघ्र ही ऐतिहासिक अल्फेमिनो रियल रॉयल रोड के लगभग बासठ किलोमीटर फैलाव पर दक्षिणी सैन फ्रांसिस्को से पालो ऑल्टो होते हुए सैन जोस तक फैले सांता क्लारा वैली के विभिन्न उप महानगरों में कंप्यूटर से संबंधित आरंभिक कंपनियों का जमघट शुरू हो गया था और यह क्षेत्र सिलिकॉन वैली के रूप में प्रसिद्धि प्राप्त करने लगा था। इस बीच वर्ष 1970 में स्टैनफोर्ड इंडस्ट्रियल पार्क में जेरोक्स कॉरपोरेशन ने यहाँ पालो ऑल्टो रिसर्च सेंटर की स्थापना की थी। जेरोक्स पार्क नाम से मशहूर इस शोध केंद्र द्वारा लेजर प्रिंटिंग, ईथरनेट, आधुनिक व्यक्तिगत कंप्यूटर या पीसी, चित्रात्मक उपयोगकर्ता अंतराफलक, वस्तु उन्मुख कार्यक्रम निर्माण, उन्नत कंप्यूटिंग अवधारणा, सर्वव्यापक कंप्यूटिंग, आकारहीन सिलिकॉन अनुप्रयोग, बहुत बड़े पैमाने पर एकीकरण आदि के आविष्कार ने 1980 के दशक की व्यक्तिगत कंप्यूटर क्रांति में अग्रणी भूमिका अदा की थी। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में Eugene Kleiner, Tom Parkes, Tom Perkins, Frank J Cofield व ब्रूस बायर्स ने Sand Hill Road Menlo Park में पहली उद्यम पूंजी company Kleiner Cofield and Byers की स्थापना की थी। सैन फ्रांसिस्को खाड़ी क्षेत्र के मातेओ काउंटी के बिल्कुल पूर्वी छोर पर उसे संभ्रांत शहरों मेलो पार्क के उत्तर में सैन फ्रांसिस्को खाड़ी, दक्षिण में पालो ऑल्टो व स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय और पश्चिम में आथटर्न, नॉर्थ फेयर ऑक्स व रेडवुड सिटी बसा हुआ है।
सैंड हिल रोड का उत्तरी हिस्सा स्टैनफोर्ड शॉपिंग सेंटर या पोलो ऑल्टो की पार्किंग में खत्म होता है। शीघ्र ही सैंड हिल रोड पर उद्यमी पूंजी प्रतिष्ठानों के अपने कार्यालय खुलने लगे थे, जिसके माध्यम से सिलिकॉन वैली की आरंभिक प्रौद्योगिकी कंपनी समूचे अमेरिका के कुल वार्षिक उद्यमी पूंजी निवेश का एक तिहाई अपनी ओर खींचने लगी थी। लेकिन इस उद्यम पूंजी बाजार में वास्तविक उछाल दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी में एप्पल कंप्यूटर के 130 करोड़ डॉलर के ऐतिहासिक आईपीओ के बाद आया था और सैंड हिल रोड को सिलिकॉन वैली का वॉल स्ट्रीट कहा जाने लगा था। जिस समय सिलिकॉन वैली का विकास हो रहा था तो विश्व युद्धों की त्रासदियों को झेलने के बाद अमेरिका विश्व के सबसे शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में उभर रहा था। युवाओं में अंतर्जातीय विवाह का चलन तो तेज हो चुका था, लेकिन विवाह से पहले गर्भधारण को व्यापक सामाजिक स्वीकृति मिलना शेष था। अभी भी बड़े महानगर से दूर के क्षेत्रों में विवाह से पहले या उससे अलग शारीरिक संबंधों को पाप ही माना जाता था। इससे भी बड़ी बात यह थी कि सूक्ष्म कि सुरक्षित गर्भपात की आधुनिक प्रौद्योगिकी अभी सर्वसुलभ नहीं हो सकी थी। जानलेवा गर्भपात की घटना बढ़ रही थी। ऐसे में कुछ समाज सेवी चिकित्सक अविवाहित मां के जीवन को बचाने के लिए सुरक्षित प्रसव के व्यापक की व्यवस्था कर रहे थे और फिर सुरक्षित भविष्य के लिए उन बच्चों को निसंतान दंपतियों को गोद देने का अभियान चला रहे थे। ऐसे में 24 फरवरी 1955 को सैन फ्रांसिस्को के समाजसेवी चिकित्सक की देखरेख में अविवाहित मां जोआन कैरोल ससिएबले ने बेबी जॉन डोए को जन्म दिया था। इस बालक को एक निसंतान दंपति पॉल रेनहोल्ड जॉब्स व क्लोरा हेगोपियन ने गोद लिया था। तीन साल बाद बेबी जॉन डोए को आधिकारिक नाम मिल गया था, स्टीव पॉल जॉब्स, जो Steve Jobs के रूप में विश्व प्रसिद्ध होने वाला था। तो अभी आपने इस सेक्शन को सुना। अगर हमारा प्रयास आपको पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने चार दोस्तों के साथ शेयर भी करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।